स्टार्ट। अच्छा, ऑलरेडी, अ, हम, अ, चार्ज के बारे में पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर में कि चार्ज क्या होता है और उसकी कितनी, अ, टाइप्स हैं, टू टाइप्स हैं। और मैंने आपको बताया था कि उसमें ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन थी, अ, कि चार्ज, what is charge, ठीक है। लेकिन आज थोड़ा सा क्वांटिटेटिव है, जिसका मतलब ये है कि हम, अ, उसको क्वांटिफाई करना चाहते हैं, उसकी थ्योरी को समझना चाहते हैं। दो चार्जेस जब आपस में करीब आते हैं या दो ऐसे पार्टिकल्स जिनके ऊपर चार्ज हो और वो एक दूसरे के करीब हों या करीब ना भी हों, एक दूसरे के साथ वो इंटरेक्ट करें, तो वो किस तरह इंटरेक्ट करेंगे, वो कैसे एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाएंगे। ये सबसे पहले Coulombs ने, अ, सेवनटीन, प्रोबेबली 1785 में इस तरह कुछ, अ, डिस्कवर किया था और बाकायदा एक्सपेरिमेंट्स करके, अ, और चार्जेस के ऊपर स्टडी करके उसने, अ, जो लॉ है between the two charges, the force between the two charges, जब दो चार्जेस आपस में एक दूसरे के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करते हैं तो वो किस लॉ को ओबे करते हैं, वो किस तरह एक दूसरे के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करते हैं। तो Coulombs ने इसका एक मैथमेटिकल, अ, अ, फार्मूला टाइप, अ, डेवलप किया। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो बेसिकली इस लॉ के बारे में है, अ, कि Coulombs Law क्या है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, आप याद रखें कि दो चार्जेस के दरमियान, चाहे वो सेम चार्जेस हों या अपोजिट चार्जेस हों, क्योंकि टू टाइप्स ऑफ चार्जेस है ना, तो चाहे वो सेम चार्जेस हों या अपोजिट चार्जेस हों, उनके दरमियान एक फोर्स पाई जाती है। अब जाहिर बात है कि चार्जेस की टाइप्स टू है तो फोर्सेस भी दो तरह की हैं। अगर सेम चार्जेस हों तो वो कैसे फोर्स एक्सर्ट करेंगे एक दूसरे के ऊपर, और अगर अपोजिट चार्जेस हों तो वो कैसे फोर्स एक्सर्ट करेंगे एक दूसरे के ऊपर। इस फोर्स को हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं और उसमें ये एजम्पशन है कि दोनों चार्जेस जो हैं वो रेस्ट पे हैं, वो मूव नहीं कर रहे दोनों चार्जेस, ऑल्दो कि वो इतना आइडियल सिचुएशन नहीं है या रियलिस्टिक सिचुएशन नहीं है, अ, कि दो चार्जेस बिल्कुल, अ, रेस्ट पे हों, ये इतना रियलिस्टिक नहीं है, लेकिन फॉर सेक ऑफ सिंप्लिसिटी हम ये लेते हैं कि दो चार्जेस रेस्ट पे हैं, दो पार्टिकल्स ऐसे हैं जो रेस्ट पे हैं, मसलन दो इलेक्ट्रॉन्स हैं या एक इलेक्ट्रॉन है एक प्रोटॉन है, ये दो पार्टिकल्स हैं जिनकी एक प्रॉपर्टी है चार्ज, और ये दोनों रेस्ट पे हैं। अपनी इस प्रॉपर्टी की वजह से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चार्ज है इनके ऊपर, उसकी वजह से एक दूसरे के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करेंगे, जिसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं। क्यों? कि हमने पार्टिकल्स को रेस्ट पे ले लिया ना, जब पार्टिकल्स रेस्ट पे हैं तो उनके दरमियान जो फोर्स है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। तो अब जब ये एक दूसरे के ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्सर्ट करेंगे तो सबसे पहला केस देखते हैं कि जब सेम चार्जेस हों, यानी चार्जेस आइदर दोनों प्लस हों या आइदर दोनों माइनस हों, तो जब दोनों सेम हों तो ये जब एक दूसरे के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करेंगे तो आप इस, इसको देखिए, ये एक तरह से वेक्टर, क्योंकि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो आप देख रहे हैं कि दोनों प्लस चार्जेस हैं, चार्ज नंबर वन और चार्ज नंबर टू जो यहाँ पर है ये दोनों प्लस चार्जेस हैं। तो चार्ज नंबर वन जो है वो चार्ज नंबर टू पे फोर्स एग्जर्ट कर रहा है और चार्ज नंबर टू जो है वो चार्ज नंबर वन पे फोर्स एग्जर्ट कर रहा है। तो इस तरह हमारे पास ये दोनों एक दूसरे के ऊपर फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं। लेकिन ये देखें कि जो डायरेक्शन है फोर्स की वो किस तरफ है, वो भी देखें आउटवर्ड यहाँ पर। अच्छा, इसमें मैंने नोटेशनली ये है कि जो सेकंड इंडेक्स है टू, इसका मतलब है कि चार्ज नंबर टू चार्ज नंबर वन पे फोर्स लगा रहा है। ये वाला जो एरो है, ये फोर्स जो है ये इस चार्ज नंबर वन के ऊपर फोर्स है। जो राइट साइड से इंडेक्स है वो वाला पार्टिकल फोर्स लगा रहा है और जो सेकंड इंडेक्स है उसके ऊपर फोर्स लग रही है। तो जो चार्ज टू है फर्स्ट इंडेक्स वो फोर्स लगा रहा है चार्ज वन पे, तो इसकी देखिए डायरेक्शन इधर है, चूँकि वो भी प्लस है और ये भी प्लस है तो वो इसको रिपेल कर रहा है। तो सेम चार्जेस जो है वो रिपेल करते हैं। तो चार्ज नंबर टू चार्ज नंबर वन को रिपेल कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखें कि मैंने एरो इस तरफ दिया है और चूँकि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी एक डायरेक्शन है, किसी खास डायरेक्शन में फोर्स एक्ट करेगी, तो ये इस डायरेक्शन में एक्ट कर रही है। ये देखिए जो इनके दरमियान डिस्टेंस है बिल्कुल उसके आउटवर्ड एक्ट कर रही है। और उधर देखें तो चार्ज नंबर वन जो है वो चार्ज नंबर टू पे जो फोर्स लगा रहा है वो बिल्कुल अपोजिट, अ, डायरेक्शन में जा रहा है। तो ये इस डायग्राम से हमें ये पता चलता है कि अगर सेम चार्जेस हों, इस केस में दोनों पॉजिटिव हैं, तो वो एक दूसरे के ऊपर जो फोर्स लगाएंगे तो वो रिपेल करेंगे एक दूसरे को, यानी दूर जाएंगे। जब ये चार्जेस एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाएंगे तो उस फोर्स की वजह से एक दूसरे से हटेंगे, दूर जाएंगे, बाहर की तरफ जाएंगे। और ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। इसका बाकायदा भी हम फार्मूला भी लिखेंगे, मैथमेटिकल फॉर्म भी लिखेंगे कि ये फोर्स हम कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं या ये फोर्स किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। लेकिन एटलीस्ट अभी आप ये समझें कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जब दोनों चार्जेस पॉजिटिव हों तो वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। इसी तरीके से अगर दोनों चार्जेस नेगेटिव हों, स्टिल आप देखें कि वो फोर्स जो है वो रिपल्सिव है, क्योंकि उसमें जो आइडिया है वो ये है कि दोनों चार्जेस अगर सेम हों, सेम टाइप ऑफ चार्जेस हों, वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। ठीक है, बाहर की तरफ आप देख रहे हैं एरो दोनों केसेस में बाहर की तरफ है। लेकिन जो तीसरा केस है, जैसे आप, अ, इधर भी आप देखें रिपेल है, इधर भी रिपेल है, ये दोनों फोर्सेस जो है ये रिपल्सिव है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है लेकिन रिपल्सिव है। लेकिन अगर अपोजिट चार्जेस हो, अब आप देखें कि आपके पास जो फोर्स है वो अट्रैक्ट कर रहे हैं, अब चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। देखिए वो एरोस की डायरेक्शन जो है वो इनवर्ड हो गई है। अब एक प्लस चार्ज है, सॉरी इनमें अच्छा एक प्लस है और एक माइनस है, एक प्लस चार्ज है और एक माइनस है। चाहे आप फर्स्ट चार्ज को माइनस लें और सेकंड को प्लस लें या अदर वे अराउंड, लेकिन अगर अपोजिट चार्जेस हैं तो वो आपस में अट्रैक्ट करेंगे और अगर सेम चार्जेस हैं तो वो आपस में रिपेल करेंगे। तो पहला पॉइंट जो हमने आज सीखा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, यानी स्टैटिक का मतलब ये है कि दोनों चार्जेस रेस्ट पे हैं, रियलिस्टिकली शायद वो रेस्ट पे ना हो, लेकिन आइडियली हम उनको समझ रहे हैं कि वो रेस्ट पे, क्योंकि बहुत मुश्किल है कि एक इलेक्ट्रॉन रेस्ट पे हो और बहुत मुश्किल है कि एक प्रोटॉन भी रेस्ट पे हो। ये कुछ ना कुछ मोशन में ज़रूर होंगे, लेकिन आ, बाकी इफ़ेक्ट्स को निगलेक्ट करते हुए सिर्फ चूँकि हम इलेक्ट्रिक फिनोमेना को समझना चाहते हैं तो इसलिए हम आइडियल केस ले रहे हैं कि दोनों चार्जेस जो हैं वो रेस्ट पे हैं और इस वक्त इनके दरमियान जो फोर्सेज हैं वो टू टाइप्स हैं। चार्जेस भी टू टाइप्स के थे तो फोर्सेस भी टू टाइप्स की हैं। और उसमें रूल ये है कि अगर दोनों चार्जेस सेम हैं, चाहे वो प्लस हों या माइनस हों, वो आपस में रिपेल करेंगे। और अगर दोनों चार्जेस अपोजिट हैं तो चाहे वो प्लस हो या माइनस हो, वो आपस में, सॉरी, अगर दोनों चार्जेस अपोजिट हैं, एक प्लस हो या दूसरा माइनस हो, वो आपस में अट्रैक्ट करेंगे, राइट। तो ये हमारी फोर्स की एक तरह से हमें समझ आ गया कि फोर्स किस तरह एक्ट करेगी। अच्छा, अब इसके बाद हम Coulombs Law क्या है। अब कूलम ने, जैसे मैंने कहा कि एक्सपेरिमेंट्स करके, ऑब्जर्वेशन करके इन इस फोर्स की बाकायदा एक्सपेरिमेंट से एक कंक्लूजन निकाल के एम्पेरिकली देखा कि ये फोर्स किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है और उसको फिर Coulombs Law का नाम दिया गया। तो Coulombs Law जो है, अब अच्छा पहले इसकी हम वेक्टर फॉर्म लिखते हैं, फिर मैथमेटिकल फॉर्म भी लिखते हैं। वेक्टर फॉर्म इसलिए लिखते हैं कि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये स्केलर क्वांटिटी नहीं है, ये डायरेक्शन पे डिपेंड करती है। कोई भी वेक्टर क्वांटिटी जो है वो डायरेक्शन डिपेंडेंट होती है। तो इस केस में अगर आप फोर्स को देखें तो दो पार्टिकल्स के दरमियान जो फोर्स, जो डिस्टेंस है आर, तो ये आर भी जो है डिस्प्लेसमेंट है एक्चुअली, ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी है और इस आर के साथ हम एक यूनिट वेक्टर अटैच करते हैं, ठीक है। तो जो हमारी फोर्स है वो वेक्टोरियल फॉर्म में ऐसे आएगी कि ये एक वेक्टर होगा और ये किसी खास डायरेक्शन में पॉइंट करेगी। मिसाल के तौर पर इस केस में अगर अपोजिट फोर्स Q1 Q2, हम चार्ज के लिए अक्सर जो सिंबल यूज़ करेंगे वो Q1 और Q2 का यूज़ करेंगे। तो ये जो फोर्स रेड एरो जो आपको नज़र आ रहा है वो उस तरफ लग रही है क्योंकि ये रिपेल कर रहा है चार्ज वन और टू को, तो ये आर जो है यूनिट वेक्टर है, तो यानी हम डिस्प्लेसमेंट का यूनिट वेक्टर यूज़ करेंगे, ठीक है। इधर हम फोर्स को लिखते हुए अभी जो मैथमेटिकल फॉर्म आएगी तो आप देखेंगे उसमें यूनिट वेक्टर जो होगा, यूनिट वेक्टर वो वेक्टर होता है जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है और वो सिर्फ हमें डायरेक्शन बताता है। जैसे साइन बोर्ड होता है ना, आप जब सड़क पे जा रहे होते हैं तो एक साइन बोर्ड लगा होता है और वो साइन बोर्ड आपको ये बताता है कि सिर्फ इस डायरेक्शन में जाएं, और वो कोई यानी उसकी और कोई अहमियत नहीं होती, वो सिर्फ आपको डायरेक्शन बता रहा होता है। तो इसलिए यूनिट वेक्टर जो होता है ना वो आपको ये बताता है कि ये फोर्स की डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में फोर्स जो है वो एग्जर्ट कर रही है। तो आप देखेंगे कि अभी लॉ के अंदर भी डिस्प्लेसमेंट आएगा और डिस्प्लेसमेंट का यूनिट वेक्टर आएगा। तो इसके बाद हम इसकी मैथमेटिकल फॉर्म अगर देखें, देखा आपने मैथमेटिकल फॉर्म में कि फोर्स जो है जो कि एक वेक्टर क्वांटिटी है। अच्छा, अब एक इक्वेशन का क्या मतलब होता है कि इक्वेशन का मतलब ये होता है कि जो लेफ्ट साइड पे है वही राइट साइड पे है, दोनों साइड्स जो हैं वो इक्वल हैं। इक्वल का मतलब यही होता है ना। तो लेफ्ट साइड पे आप देखें एक वेक्टर है, एटलीस्ट एक वेक्टर है, तो राइट साइड पे भी एक वेक्टर होना चाहिए। तो लेफ्ट साइड पे फोर्स वेक्टर है तो राइट साइड पे वेक्टर क्या है, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है।
अब ये फोर्स जो है ये डिपेंड करती है किन चीज़ों पे, Q1 Q2, दो चार्जेस के ऊपर, प्रोडक्ट ऑफ द चार्जेस पे डिपेंड करती है, उनके मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट पे डिपेंड करती है। और जो डिस्टेंस है इन दोनों के दरमियान उसके स्क्वायर पर भी और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी जितना चार्जेस दूर होंगे उतना उनके दरमियान फोर्स कम होगी। लेकिन आप जब चार्जेस को मज़ीद दूर करेंगे, डिस्प्लेसमेंट उनमें बढ़ाएंगे, तो जो फोर्स है वो स्क्वायर से ज़्यादा कम हो जाएगी। यानी एक ऐसे, इसे कहते हैं inverse square law, inverse square law है। तो फोर्स सिर्फ आर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल नहीं है, आर स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। बड़ी तेज़ी से फोर्स कम होती है। दो चार्जेस जब करीब होंगे तो थोड़ा सा दूर करें तो फोर्स उसके स्क्वायर से नीचे आ जाएगी, इतनी तेज़ी से फोर्स कम हो जाएगी। तो डिस्प्लेसमेंट के एक और इनवर्स स्क्वायर लॉ भी है, उसे हम gravitational Newton's law of gravitation कहते हैं, उसमें भी आर स्क्वायर है। ये बड़ा मशहूर इनवर्स स्क्वायर लॉज है जिनमें force is inversely proportional to the square of the distance between the two charges, इसलिए इसको इनवर्स स्क्वायर लॉ कहते हैं। क्यों ऐसा है, it's, it's a very difficult question to answer. लेकिन आर क्यूब क्यों नहीं है, लीनियर क्यों नहीं है, सिर्फ आर की पावर वन क्यों नहीं है, इट्स अ डिफरेंट क्वेश्चन। लेकिन एटलीस्ट हमें इतना पता है कि आर स्क्वायर है, ठीक है, क्यों है ये हमें नहीं पता, लेकिन इतना हमें पता है कि आर स्क्वायर है और F is inversely proportional to R square, but it is directly proportional to Q one and Q two, यानी प्रोडक्ट ऑफ द चार्जेस। और आर जो है वो यूनिट वेक्टर जो है वो हमें डायरेक्शन बता रहा है कि एट द एंड जो फोर्स होगी उसकी डायरेक्शन क्या होगी, वो इन टर्म्स, आर के अलोंग होगी। और के जो है ये एक कांस्टेंट है, ये बेसिकली इसके अंदर जो चीज़ छुपी हुई है इस कांस्टेंट के अंदर। देखिए जब दो क्वांटिटीज हम आपस में इक्वेट करते हैं तो हर दफ़ा ज़रूरी नहीं होता कि वो एग्जैक्टली इक्वल हो, उनमें कुछ और फैक्टर्स आ जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर दो चार्जेस को मैं एयर के अंदर रखूं, एयर देखो इस यहाँ पे रखूं, या लकड़ी के अंदर रख दूं, वुड के अंदर रख दूं, एक इलेक्ट्रॉन भी वुड के अंदर है, दूसरा इलेक्ट्रॉन भी वुड के अंदर है, या प्लास्टिक के अंदर रख दूं, या वैक्यूम के अंदर रख दूं, तो उससे फोर्स पे फर्क पड़ेगा, फोर्स सेम नहीं आएगी। अगर दो चार्जेस, दो इलेक्ट्रॉन्स वो वैक्यूम में हो, बीच में कुछ ना हो, या दो इलेक्ट्रॉन्स लकड़ी के अंदर पड़े हों, वुड के अंदर पड़े हों, या रबड़ के अंदर पड़े हों, या कंक्रीट के अंदर पड़े हों, ये दरमियान में जो मीडियम है इसकी अपनी एक कंट्रीब्यूशन है, उसकी वजह से फोर्स कम या ज़्यादा होती है, ठीक है ना। तो उसकी, उस कंट्रीब्यूशन को भी हम इस के के अंदर डाल लेते हैं, इसे हम कहते हैं कांस्टेंट। और वो तो ज़ाहिर बात है जब तक आप मीडियम नहीं चेंज करते तो उसकी वजह से फोर्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मसलन जब तक दो चार्जेस एयर के अंदर मौजूद है तो उनके दरमियान मीडियम का इफेक्ट तो वही रहेगा, जब आप एयर से निकाल के उनको, अ, वाटर में ले जाएंगे तो फिर वो चेंज होगा, अदरवाइज चेंज नहीं होगा। तो इसलिए हम इसको कांस्टेंट समझते हैं कि unless the environment is change, unless the conditions are change, that will not, that factor will not change. तो इसलिए इसको हम कांस्टेंट कहते हैं, लेकिन यूनिवर्सल कांस्टेंट नहीं है, इस तरह का कांस्टेंट नहीं है कि चाहे जो भी कर ले इसकी एक ही वैल्यू, नहीं नहीं, ये मीडियम डिपेंडेंट कांस्टेंट है।
एक मीडियम में कुछ एक वैल्यू है और दूसरी मीडियम में कुछ और वैल्यू है। कुछ ऐसे कांस्टेंट्स भी हैं जो यूनिवर्सल कांस्टेंट्स हैं। मिसाल के तौर पर जो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कैपिटल जी है वो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, वो मीडियम पे डिपेंड नहीं करता। चाहे आप चांद पे चले जाएं, आप ज़मीन पे आ जाएं, आप जुपिटर पे हों, सन पे हों, उसकी वैल्यू वही रहेगी, पूरे यूनिवर्स में सेम वैल्यू। लेकिन ये के की वैल्यू जो है ये इस तरह नहीं है, ये मीडियम डिपेंडेंट है। आप चेंज करेंगे मीडियम को, दैट विल चेंज। और इसकी अपनी वैल्यू है, वो भी मैं इधर लिखूंगा आपके लिए, लेकिन वो थोड़ा बाद में। पहले आप देखें कि चार्ज, अब हमने यहाँ पर, अ, पहली बात की कि Coulombs Law के अंदर हमने पहले उसकी वेक्टर फॉर्म देखी कि वो वेक्टर क्वांटिटी है, अ, फिर उसकी मैथमेटिकल फॉर्म आपने देखी वेक्टोरियल फॉर्म में। अब उसकी यूनिट ऑफ चार्ज क्या है वो भी यहीं से निकालेंगे। अब आपको पता है कि करंट जो है वो हम इस तरह डिफाइन करते हैं कि rate of change of charge divide by time, ठीक है ना, कि कितने टाइम में कितने इलेक्ट्रॉन मूव कर गए, इसे करंट कहते हैं ना। फॉर एग्जांपल एक वायर है और उस वायर में एक सेकंड में लेट से टेन इलेक्ट्रॉन्स मूव किए हैं, पहले चार्ज एक जगह पे ज़ीरो था, अब टेन हो गया है, तो उससे इससे हम यूनिट निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? अब देखें, अगर मैं इसको D Q I D T कर दूँ तो अब चार्ज का यूनिट जो है वो कूलम है और करंट का यूनिट एम्पियर है और टाइम का यूनिट सेकंड है। तो इस तरह मैंने चार्ज के यूनिट यानी कूलम को डिफाइन कर दिया कि जब वन एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा हो एक सेकंड के अंदर किसी कंडक्टर में, तो उस वक्त जो, जो चार्ज होगा वो वन कूलम होगा। इस तरह हम इसको क्वांटिफाई करते हैं। तो अब इसके अंदर हमने तीन चीज़ें कर ली, वेक्टोरियल फॉर्म किया, उसकी मैथमेटिकल फॉर्म की और फिर उसके यूनिट्स भी डिराइव कर लिए। और जो कांस्टेंट्स हैं, जैसे अभी मैंने आपको कहा कि यहाँ से अभी हम कांस्टेंट्स निकालते हैं Coulombs Law से, अब आपको क्लियर है, वो के की मैंने एक्सप्लिसिट फॉर्म लिख दी है one over four pi epsilon naught. Four खुद से कांस्टेंट है, पाई भी आपको पता है कि एक इरेशनल नंबर है three point one four one, uh, something one six, और क्यू वन क्यू टू के मैग्नीट्यूड्स और डिवाइड बाय आर स्क्वायर। अगर यहाँ से हम ये देखें तो ये जो एप्सिलॉन not है, ये इसका नाम भी यही है, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, और ये इसके यूनिट्स हैं सी स्क्वायर बाय एन और एन, uh, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आप यहाँ से ये फोर्स की यूनिट्स न्यूटन है और ये आर स्क्वायर मीटर है, उसको दूसरी तरफ ले जाएं तो न्यूटन मीटर स्क्वायर हो जाएगा और चार्ज के यूनिट्स कूलम स्क्वायर हो जाएंगे ना। तो इसलिए एप्सिलॉन not के यूनिट जो होंगे वो कूलम स्क्वायर और, अ, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और ये इसकी वैल्यू है और ये फ्री स्पेस के लिए है। अगर आप कोई मीडियम लगा देंगे उसको हम एप्सिलॉन आर फिर एक एक्स्ट्रा क्वांटिटी यहाँ लगाएंगे, उससे वो चेंज हो जाएगा। मसलन वाटर के अंदर फोर्सेस कुछ और होंगी, कांस्टेंट चेंज हो जाएगा, अ, या वैक्यूम के अंदर या, या लेट से एयर के अंदर या लेट से वुड के अंदर, हर एक मटेरियल डिपेंडेंट है, हर एक मटेरियल की अपनी अपनी वैल्यू है, अपना अपना कांस्टेंट है। ये फ्री स्पेस के लिए अक्सर हम जब एनालिसिस करते हैं, थ्योरेटिकल एनालिसिस करते हैं, तो फिर हम, अ, फ्री स्पेस ले लेते हैं। लेकिन आपने अपनी, अ, इंटरमीडिएट क्लास में भी देखा होगा कि वहाँ पर पूरा एक टेबल होता था, पूरी इसकी एप्सिलॉन आर की वैल्यू जो है वो मीडियम के लिए इस परमिटिविटी की वैल्यू दी हुई होती थी।
और नेक्स्ट जो है उसकी जो यूनिट्स हैं वो आप देख सकते हैं, के की यूनिट्स हम वहाँ से निकाल सकते हैं, eight point nine nine into ten power nine newton, यानी के की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो हमने, अ, वो यूनिट्स ऑफ कॉन्स्टेंट्स भी लिख दिए हैं और एप्सिलॉन not और के दोनों यूज़ होते हैं, ठीक है। कभी आप के, अ, की पूरी वैल्यू पुट कर देंगे, कभी एप्सिलॉन not की वैल्यू पुट कर देंगे, और प्रॉब्लम्स भी, अ, में भी आप देखेंगे कि इस तरह होगा। तो, अ, दोनों हम यूज़ करते हैं, दोनों की वैल्यूज़। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है और मैं चाहूँगा कि आप इसको समझें। मल्टीपल फोर्सेस जो, मल्टीपल फोर्सेस, इसे कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। मिसाल के तौर पर एक चार्ज है और उसके इर्द गिर्द बहुत सारे चार्जेस पड़े हैं। मसलन ये चार्ज वन है, इसके ऊपर हम फोर्स कैलकुलेट करना चाहते हैं, और इधर एक और चार्ज है, इसकी वजह से फोर्स, फिर एक और चार्ज है, तीसरा चार्ज, उसकी वजह से फोर्स, फिर चौथा चार्ज है, उसकी वजह से force, and so on. There are many charges and you want to calculate force from each of it, each of the charge. तो क्या होगा, क्या कैसे करेंगे? इसको कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। यानी मैथमेटिकली स्पीकिंग इसका मतलब ये है कि सारी फोर्सेस को आप सम अप कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। मसलन इस चार्ज नंबर वन पे जो नेट फोर्स है, यानी सारे चार्जेस से मिलाकर जो फोर्स है, वो किसके बराबर होगी? चार्ज नंबर टू की चार्ज नंबर वन पे फोर्स, पहले, पहली, पहली टर्म जो है, फिर दूसरी चार्ज नंबर थ्री की, अ, चार्ज नंबर वन पे फोर्स, सॉरी अगले में वो दोबारा रिपीट हो गया, लेकिन चार्ज नंबर फोर की चार्ज नंबर वन पे, फिर चार्ज नंबर फाइव की एंड सो ऑन, और चार्ज नंबर एन की, जितने भी टोटल नंबर ऑफ चार्जेस। तो याद रखें कि जितने भी चार्जेस हैं उनसे अलहदा अलहदा आप Coulombs Law की मदद से फोर्सेस कैलकुलेट कर लें और उन तमाम फोर्सेस को फिर आप सम अप कर लें, ऐड कर लें। इसको कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। सुपरपोजिशन का मतलब ये होता है कि आप इनको ऐड कर सकते हैं। जो हम क्वांटम, आपको मैंने पहले भी बताया था, क्वांटम कंप्यूटर में, अ, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल इस्तेमाल होता है, इसलिए वो क्लासिकल कंप्यूटर से फास्ट है या ज़्यादा उसकी कैपेसिटी है। उसकी वजह यह है कि हम क्वांटम कंप्यूटर के अंदर एक प्रिंसिपल जो यूज़ करते हैं उसे हम कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन या सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। उसमें ये होता है कि दो स्टेट्स जो हैं, यानी ज़ीरो और वन, जैसे आप कोडिंग करते हैं ना मशीन लैंग्वेज, ज़ीरो और वन, तो एक ज़ीरो होता है या एक वन होता है, लेकिन क्वांटम कंप्यूटर में ज़ीरो और वन की सुपरपोजिशन होती है, यानी दोनों स्टेट्स एक वक्त में पॉसिबल होती है, and that gives, uh, enormous results. उसकी वजह से जो कंप्यूटेशन पावर है या जो स्टोरेज है वो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो जाती है, सिर्फ इस प्रिंसिपल, ये वही प्रिंसिपल है जो वहाँ क्वांटम कंप्यूटर में इस्तेमाल होता है। जब हम ज़ीरो और जो बिट्स हैं हमारे, ज़ीरो बिट और वन बिट, उनको जब हम सुपरपोजिशन में लेते हैं कि दोनों एक वक्त में पॉसिबल है, ज़ीरो भी पॉसिबल है, हाँ प्रोबेबिलिटी हो सकती है, ज़ीरो की प्रोबेबिलिटी कुछ और है, वन की कुछ और है, इक्वल इक्वल प्रोबेबल है, ये भी हो सकता है, लेकिन इनको सुपरपोजिशन में लेने से पूरा पूरा का पूरा पैराडाइम चेंज हो जाता है। यानी कंप्यूटर की जो, सारी पीछे थ्योरी है वो चेंज हो जाती है। लेकिन इतना बस सिर्फ आपके लिए एक हिंट है कि क्वांटम कंप्यूटर क्लासिकल कंप्यूटर से किस तरह मुख्तलिफ है। क्लासिकल कंप्यूटर में ज़ीरो अब अलहदा से एक चीज़ है, वन एक अलहदा से चीज़ है, लेकिन क्वांटम कंप्यूटर में इन दोनों की सुपरपोजिशन है, यानी दोनों को हम ऐड करते हैं, ज़ीरो प्लस वन, दोनों की, दोनों में एक ही वक्त में पॉसिबिलिटी है कि हम कंप्यूटेशन कर रहे होते हैं। तो वही सुपरपोजिशन प्रिंसिपल यहाँ पर, तो फिज़िक्स का ये बड़ा बुनियादी उसूल है सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, फिज़िक्स क्या नेचर का, और बहुत सारी जगहों पे ये इस्तेमाल होता है, तो यहाँ पर भी ये इस्तेमाल हुआ है। एक और थ्योरी है बड़ी इंटरेस्टिंग, जिसे हम कहते हैं शेल थ्योरी। इसका क्या मतलब है? देखें, अगर मिसाल के तौर पर आपके पास एक स्फेयर हो, जैसे फुटबॉल है, और उसके सरफेस के ऊपर सारा चार्ज फैला हुआ सरफेस के ऊपर, और एक चार्ज पार्टिकल हो बाहर, ये ग्रीन चार्ज पार्टिकल है बाहर, तो ये चार्ज पार्टिकल जो ग्रीन है, ये इन इसके ऊपर ये सारे, ये जो ब्लैक डॉट्स है, ये सरफेस ऑफ the sphere पे चार्ज है। तो आपका क्या ख्याल है कि ये जो सारे ब्लैक हैं ये इसके साथ अकेले अकेले इंटरेक्ट करेंगे सुपरपोजिशन प्रिंसिपल के तहत? नहीं, ये सारा का सारा चार्ज ऐसे एक्ट करेगा जैसे सर स्फीयर पे कंसंट्रेटेड हो, सेंटर पे। तो ये चार्ज, ग्रीन चार्ज जो है, ये इस बड़े फुटबॉल को ऐसे नहीं देखेगा कि हर एक अलहदा अलहदा से, ये उस सबको स्फीयर के सेंटर के ऊपर एक कंसंट्रेटेड चार्ज देखेगा। इसको कहते हैं शेल थ्योरी, यानी a charge particle outside the charge sphere will see the charge as concentrated on its center, तो उसके सेंटर पे कंसंट्रेटेड है, राइट। और इसी तरीके से अगर एक charge particle inside the charge sphere हो, मिसाल के तौर पर ऐसे हो, इसके इनसाइड ये हम देखें, फिर इसको चार्ज नजर ही नहीं आएगा, इसमें कोई फोर्स नहीं होगी, ठीक है ना। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जब ये सेंटर पे चला जाएगा तो ये वाला चार्ज जो है, क्योंकि चार्ज तो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है ना, ये याद रखें। मसलन मैं एक फुटबॉल ले आऊँ और उसके ऊपर पांच इलेक्ट्रॉन यहाँ रख दूँ एक साथ जमघट्टे में, क्लस्टर में, तो क्या होगा? क्या वो वहीं रहेंगे? नहीं, वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट, क्योंकि वो तो आपस में रिपेल करते हैं ना। जब वो आपस में रिपेल करते हैं तो कैसे एक जैसे एक, एक साथ रह सकते हैं? वो जितना दूर जा सकते हैं उतना दूर जाएंगे, एक दूसरे के से दूर हट जाएंगे। तो जब वो एक दूसरे से दूर हट जाएंगे तो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे और the sphere, जितना दूर जा सकते हैं ना, क्योंकि ये वाला इलेक्ट्रॉन जब यहाँ आएगा और ये वाला इलेक्ट्रॉन जब यहाँ आएगा तो फिर ये इसको इधर से रिपेल करेगा ना, और ये इधर से रिपेल तो दरमियान में आ जाएगा ना, तो ऐसे यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन आ जाएगी सरफेस के ऊपर। तो इसलिए जब यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होगी तो ये वाला पार्टिकल जब सेंटर के ऊपर फोर्स एग्जर्ट करेगा तो ये वाला पार्टिकल बिल्कुल अपोजिट फोर्स एग्जर्ट करेगा। तो एट the end क्या होगा कि फोर्सेस कैंसिल हो जाएंगी ना, और सेंटर पे जो चार्ज होगा उसे कुछ कोई फोर्स उस पर नहीं लगेगी। इसलिए ये जो दो पॉइंट्स है शेल थ्योरी के मुताबिक, अगर एक स्फेयर हो और उस पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड हो तो आउटसाइड जो चार्ज पड़ा हुआ है उसको वो स्फेयर के बिल्कुल सेंटर पे वो चार्ज नज़र आएगा, वो एक ही बस आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। और अगर ये चार्ज हम उसके स्फेयर के अंदर सेंटर पे रख दें तो उसमें कोई चार्ज नहीं होगा, क्योंकि वो आपस में रेडियली कैंसिल आउट करेंगे। ये वाली फोर्स, ये पार्टिकल इसकी फोर्स को कैंसिल करेगा, ये इसको करेगा, ये इसको करेगा एंड सो ऑन। और चूंकि वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है तो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में होंगे और वो एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। तो ये बाकायदा थ्योरी है, इसको इसे हम शेल थ्योरी कहते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह, अ, मल्टीपल फोर्सेस के, अ, दरमियान में हम क्या करेंगे वो बात थी। वो चेक पॉइंट आ गया, तो इस चेक पॉइंट को हम गौर से पढ़ते हैं और फिर उसको समझते हैं। कहते हैं the figure shows two protons symbol P, देखिए वो राइट पे पहला और दूसरा ये प्रोटॉन्स हैं, and one electron symbol E on X axis. On the central proton what is the direction of the force due to the electron, यानी जो सेंट्रल, अ, अ, वो है प्रोटॉन है उसके ऊपर जो डायरेक्शन है वो किस तरफ होगी। तो जाहिर बात है कि अपोजिट चार्जेस है ना, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन तो अपोजिट चार्ज, एक प्लस है एक माइनस है, तो उसके ऊपर जो डायरेक्शन है वो इस तरफ। और वो मैंने लिख भी दिया कि ई ऑन पी, ठीक है ना, the electron exerting a force on a proton, इसलिए वो इंडेक्स में आप देख सकते हैं सबस्क्रिप्ट्स जो लगे हुए हैं और वो एरो भी शो कर दी। सेकंड है the force due to the other proton, तो अदर प्रोटॉन के ऊपर जो फोर्स है तो वो भी इस तरफ होगी ना, क्योंकि वो इसको रिपेल करेगा ना, क्योंकि वो इसको इस तरफ अट्रैक्ट तो नहीं करेगा, तो उसकी डायरेक्शन है। और आखिरी है the net force. Net force क्या होगी, चूंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे सेम चार्ज होता है, अच्छा याद रखें उनका, अ, टाइप मुख्तलिफ है, एक प्लस है एक माइनस है, लेकिन अमाउंट सेम है, क्वांटिटी सेम है, जितना चार्ज इलेक्ट्रॉन पे उतना ही चार्ज प्रोटॉन पे, वरना एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल ना होता। न्यूक्लियस में जितना चार्ज है प्रोटॉन पे उतने ही चार्ज इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर, अ, ऑर्बिट में, ये दोनों इलेक्ट्रिकली, एटम बजाते खुद न्यूट्रल है तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, प्लस माइनस आपस में कैंसिल करते हैं, तो amount should be the same. तो इसलिए जो टोटल चार्ज है वो हमारे पास, इसलिए मैं वो फोर्स जो है वो सेम है, ई पी और पी पी सेम है, तो इसलिए जो सी है उसमें वो डबल हो जाएगी ना, double of the forces. F N जो है वो टू पी पी या टू एफ ई या टू एफ के बराबर भी आप लिख सकते हैं। तो इस तरीके से मतलब एक सिंपल डायग्रामेटिकली, अ, आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि किस तरह दो पार्टिकल्स एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाते हैं, ठीक है ना, उससे हमने अंदाज़ा लगा लिया। अच्छा, एक और सिंपल लेकिन बहुत पावरफुल कॉन्सेप्ट है, वो है कि चार्ज क्वांटाइज्ड है, ये याद रखें। ये भी बड़ा आज के लेक्चर में एक अच्छा जो चीज़ आपको पता चली वो सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, आपको Coulombs Law तो है ना, Coulombs Law के साथ साथ आपको सुपरपोजिशन प्रिंसिपल भी पता चला। तीसरा है कि क्वांटाइज चार्ज is quantise, इसका क्या मतलब है?
इसका मतलब ये है कि चार्ज जो है वो लम्प्स में आता है, लम्प्स में एक लंप है, फिर दूसरा लंप है, फिर तीसरा लंप, ये कंटिन्यूअस फ्लूइड नहीं है। इवन जिन चीज़ों को हम फ्लूइड समझते हैं, शुरू शुरू में बेंजामिन फ्रैंकलिन के ज़माने में जब वो चार्ज को नाम दे रहा था, उस वक्त ये समझा जाता था कि चार्ज एक कंटिन्यूअस फ्लूइड है, जैसे पानी है। अब आज आपको पता है कि पानी भी ऐसे कंटिन्यूअस नहीं है, उसमें तो मॉलिक्यूल होते हैं एच टू ओ, लेकिन वो इतने ज़्यादा होते हैं कि आपको उस वक्त वो ऐसे नहीं लगता कि एक एच टू ओ पार्टिकल आ रहा है, फिर दूसरा मॉलिक्यूल आ रहा है, फिर तीसरा मॉलिक्यूल, या मैं पी रहा हूँ एक मॉलिक्यूल गया है फिर दूसरा मॉलिक्यूल, इस तरह नहीं लगता। वो इतने ज़्यादा हैं कि आपको कंटिन्यूस फ्लूइड लगता है। उस वक्त में भी ऐसे लगा कि चार्ज एक कंटिन्यूस फ्लूइड है। बाद में हमें पता चला कि चार्ज तो क्वांटाइज्ड है, एक इलेक्ट्रॉन आ रहा है उस पर चार्ज है, फिर दूसरा आ रहा है, एक कूलम है या दो कूलम है, थ्री कूलम है। यानी इस तरह तो नहीं होता कि अब अगर फ़र्ज़ करें ये बल्ब जो है वो, अ, फ्लिकर करे कि टिक करे, एक इलेक्ट्रॉन आ गया फिर दूसरा आ गया, इस तरह तो नहीं होता, क्योंकि इतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन एक साथ आते हैं कि उसको लगता है कि ये कंटिन्यूस है, but it's not continuous, actually the qua-, it is quantized, it's in lumps. लेकिन उसका क्वांटा इतना छोटा है, इतना छोटा है, और एक वक्त में इतने ज़्यादा क्वांटम होते हैं कि हमें एहसास नहीं होता कि ये, अ, क्वांटाइज्ड है और ये कंटिन्यूस नहीं। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे दूँ, अगर आप बहुत दूर से देखें ना, इसी क्लास को बहुत दूर से देखें और आपको ब्लर नज़र आए तो आपको लगेगा कि ये कंटिन्यूस है, स्टूडेंट्स आर एवरीवेयर। लेकिन जैसे आप, अ, जूम इन करते हैं तो फिर आपको वो डिटेल नज़र आती है कि नहीं, दिस इज नॉट। तो इसलिए अगर आप दूर से देखें तो चार्ज एक फ्लूइड है, लेकिन अगर आप बहुत ही जूम इन देखें तो फिर उसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं, अ, या प्रोटॉन्स हैं और वो क्वांटाइज्ड हैं। लेकिन बेसिकली क्वांटम का मैथमेटिकली हम कैसे लिखें, Q is equal to N E. We can count N E, E is the charge and N is the number, और that number is equal to plus minus, क्योंकि चार्ज प्लस भी हो सकता है माइनस भी, plus one minus one, plus two minus two and so on. और ई की जो वैल्यू है वो ये है, इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज है ना वो इतना है, या प्रोटॉन पे जो चार्ज है वो ये है one point six zero two into ten power minus nineteen coulomb. और इस तरह आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज है वो माइनस ही है, प्रोटॉन पे प्लस ही है, और जो तीसरा पार्टिकल न्यूक्लियस के अंदर होता है न्यूट्रॉन, उस पर कोई चार्ज नहीं है। तो क्वांटाइजेशन का मतलब यह है Q is equal to N E. हाँ, एक और अहम बात मैं पॉइंट आपको बता दूं, आपकी नॉलेज में इजाफा हो, कि फ्रैक्शनल चार्ज भी पॉसिबल है। यानी हमारे पास E by three plus minus या टू ई बाई थ्री, और ये कहाँ होता है, ये क्वार्क्स पे होता है। आपको पता है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन भी क्वार्क्स से बने, तीन तीन क्वार्क से बने, टोटल, अ, छः क्वार्क्स हैं ना, फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं। और उन क्वार्क्स के ऊपर जो चार्ज होता है वो फ्रैक्शनल होता है, यानी two by three, one by three. फिर एक सवाल यहाँ पर इंपॉर्टेंट पैदा होता है कि फिर हम चार्ज को ये फंडामेंटल पार्ट चार्ज क्यों नहीं है, वो ई क्यों फंडामेंटल यूनिट है, ये फंडामेंटल यूनिट क्यों नहीं है, यानी हम ई बाई थ्री के मल्टीपल क्यों नहीं ले रहे, हम ई के मल्टीपल क्यों ले रहे हैं? सवाल है ना। अगर ये उससे, उससे छोटा है ना, ई बाई थ्री तो ई से छोटा है ना, लेकिन हमने जो फंडामेंटल यूनिट लिया है चार्ज का वो एन ई है, यानी मल्टीपल ऑफ ई लिए हैं, not multiple of E by three. क्यों? उसकी वजह यह है कि जो फ्रैक्शनल चार्ज हमें नेचर में मिलता है क्वार्क्स के ऊपर, वो आप डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर सकते, आप इनडायरेक्टली ऑब्जर्व कर सकते हैं लेकिन डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर सकते। यानी दो क्वार्क्स कभी भी अलहदा नहीं होते, यानी एक चार्ज एक के ऊपर ई बाई थ्री है, दूसरे के ऊपर ई बाई थ्री है, तीसरे के ऊपर टू बाई थ्री, ये मिल के फिर वही वन बना देते हैं। और अलहदा से आप, आपको पता है कि ये अलहदा अलहदा है, लेकिन आप उनको अलहदा कर नहीं सकते। इसको कहते हैं, अ, अ, फिजिक्स में बड़ा मशहूर है कि कन्फाइनमेंट, कि चार्जेस कन्फाइंड हैं, क्वार्क्स कन्फाइंड हैं, और आज तक हमें ये पता नहीं है कि हम इनको अलहदा कर सकते। उसकी बड़ी थ्योरीज हैं, रीजंस हैं कि क्यों कन्फाइंड हैं, लेकिन एटलीस्ट कन्फाइंड हैं। वो फ्रैक्शनल चार्ज है, सब चार्ज है, छोटा चार्ज है, लेकिन स्टिल जो हम चार्ज का फंडामेंटल यूनिट लेते हैं वो ई लेते हैं, नॉट दिस फ्रैक्शनल चार्ज। तो इसका मतलब क्या है आखिर में, क्वांटाइजेशन का मतलब क्या है कि जो आपके पास अलाउड वैल्यूज है, फॉर एग्जांपल इस तरह है नाइन ऑफ ई, किसी स्फेयर के ऊपर, किसी, अ, बॉडी के ऊपर इलेक्ट्रॉन के मल्टीपल हो सकते हैं, मसलन नाइन ई हो सकता है, थाउजेंड ई हो सकता है, टू हंड्रेड ई हो सकता है, फाइव सेवेंटी सेवन ई हो सकता है, ये हो सकता है, या माइनस भी हो सकता है, जैसे माइनस फोर ई, ये हो सकता है, लेकिन ये नहीं हो सकता, टू पॉइंट थ्री फाइव ई नहीं हो सकता, या वन पॉइंट टू टू ई नहीं हो सकता। क्यों? कि ये क्वांटाइज्ड है, ये इंटीजर्स में आएगा, एक लंप है फिर दूसरा लंप है, वन पॉइंट फाइव लंप नहीं हो सकता, ठीक है ना, वन लंप या टू लंप या three lump, one of elect, one of E, two of E, वो फंडामेंटल यूनिट ई बाई थ्री नहीं है या टू ई बाई थ्री नहीं है, ई है। तो one of E, two of E, three of, इसे क्वांटाइजेशन कहते हैं कि आपके पास ये चॉइस है कि आप एक पा-, एक स्फेयर के ऊपर दस ई चार्ज ले लें, लेकिन टेन पॉइंट वन ई पॉसिबल नहीं है, इसे क्वांटाइजेशन कहते हैं। तो ये क्वांटाइज्ड है चार्ज, याद रखें। अच्छा, फिर एक और चेक पॉइंट है कि initially sphere A has a charge of minus fifty E and sphere B has a charge of minus twenty E. The spheres are made of conducting materials and are identical in size. If the spheres then touch, what is the resulting charge on sphere A? तो शुरू में स्फीयर ए के ऊपर माइनस फिफ्टी ई है और स्फीयर बी के ऊपर, तो मैंने आपको कहा जब ये टच करेंगे तो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ना, तो पहले क्या होगा कि इसके ऊपर पचास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है ना, यही इसकी वजह है ना, उस पर बीस इलेक्ट्रॉन कम है। तो पहले तो ये होगा कि ये उसके ऊपर चला जाएगा, थर्टी, ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन वहाँ चले जाएंगे, तो यहाँ तीस इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे, वहाँ जीरो हो जाएंगे, यानी इक्वल इक्वल हो जाएगा। फिर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है तो इसके थर्टी में से फिफ्टीन उधर चले जाएंगे, तो एट द एंड जो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो दोनों पे फिफ्टीन फिफ्टीन ही आ जाएगा। यानी जब ये आपस में कंडक्ट कर जाएंगे तो ये यानी कनेक्ट करेंगे ना, तो चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा, हर जगह पे चार्ज सेम सेम जाना चाहिए। हाँ, अगर ये डिसकनेक्ट हो फिर नहीं होता, फिर भी इंडक्शन होती है, लेकिन इधर हम जो कहने का मतलब है कि चार्जेस किस तरह, अ, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, क्योंकि ये तो इलेक्ट्रॉन है ना, ये रिपेल करते हैं, तो जब इनको मौका मिलता है कि दो इनकी आपस में जैसे नहीं लगती, तो जब भी इनको मौका मिलता है तो दूर जाने की कोशिश करते हैं और जितना जा सकते हैं। उधर से कोई रिपेल करे तो फिर ये उधर रुक जाते हैं ना, लेकिन वो फिर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। लास्ट पॉइंट है इस लेक्चर में, और वो ये है कि चार्ज कंजर्व है। देखें, आज हम मैं आपको तीसरा फिजिक्स का बुनियादी उसूल बता रहा हूँ, नेचर का। कुछ चीज़ें कंजर्व्ड हैं, वो ना कभी शुरू की गई हैं हमारे ख्याल के मुताबिक और ना कभी ख़त्म होंगी। वो जो हैं सो हैं, जैसे शुरू हुई थी वैसी अभी है और ना कभी ख़त्म होंगे। वो कंजर्व्ड है। कंजर्व का मतलब ये होता है ना आप उसमें कुछ ऐड कर सकते हैं, ना आप उसे कुछ सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, ना आप उसे कुछ ले सकते हैं, ना आप उसे कुछ दे सकते हैं। हाँ, आप उनको मैनिपुलेट कर सकते हैं, इधर उधर कर सकते हैं, उनको उनकी अमाउंट को तब्दील नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर एनर्जी कंजर्व है। आप जो भी आप समझते हैं ना कि हम बिजली बना रहे हैं, आप बिजली बना नहीं रहे, इलेक्ट्रिसिटी बना नहीं रहे, आप एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं। या तो कोल जला के, पेट्रोल जला के, या हाइड्रो इलेक्ट्रिक काइनेटिक एनर्जी को you are converting it from one form to another form. आज जो आपने सुबह खाना खा के एनर्जी ली है, it's not generated, it's actually converted, transferred from one form to another form. तो इसलिए ये तो याद रखें कि एनर्जी is conserve. ये फिजिक्स का पहला उसूल है, बड़ा बुनियादी उसूल है, इसके ऊपर बड़ी ले दे हुई है हज़ारों साल से, never found a violation to it. ठीक है, अक्सर जगहों पे कुछ लोगों पे इतना डाउट आ गया कि शायद ना हो, लेकिन है, अभी तक हमें पता है। साइंस कीप ऑन इवॉल्विंग, तो हु नोज के it will change, but at least at the moment we know the fundamental laws of nature is that energy is conserved, energy conserve है, मास कंजर्व है, बल्कि ये दोनों मिक्स्ड है, एनर्जी मास कंजर्व है, मोमेंटम कंजर्व है, ठीक है, लीनियर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम। इसके साथ साथ एक बड़ा फंडामेंटल लॉ है, चार्ज कंजर्व। आप चार्ज ना क्रिएट कर सकते ना डिस्ट्रॉय कर सकते। जो चार्ज है, आपको पता है मेरे ख्याल में गोल्ड भी कंजर्व है, यानी इस, मतलब इसका मतलब नहीं है कि वो फिजिक्स का लॉ है कि जितना सोना है तो है, ये नहीं है कि मैं सोना बना के ले आऊँ, तो मतलब है कि it's type of the amount, आप एक बेच रहे हैं दूसरा ले रहे हैं, लेकिन इट्स कंजर्व। इस तरीके से चार्ज हमारा जो है वो कंजर्व है, टोटल अमाउंट ऑफ चार्ज। और इसकी हमें कहाँ मिलती है मैनिफेस्टेशन, कहाँ हमें पता चल लगता है? तो तीन एग्जांपल्स मैं आपको दूंगा। इसको मैं मैनिफेस्टेशन कह रहा हूँ कि कहाँ कहाँ हमें लगता है। मिसाल के तौर पर सबसे पहले अच्छी मैनिफेस्टेशन जो है वो रेडियो एक्टिव डिके के अंदर है। आपको पता है कि हम न्यूक्लियर पावर प्लांट में यूरेनियम जो है उसमें 238 आप देखिए उसका मास है, और वो जब फिशन होती है यानी डिसइंटीग्रेट होता है, रेडियो एक्टिव डिके होता है, तो इसमें से एक अल्फा पार्टिकल, ये हीलियम जो है ये अल्फा पार्टिकल है, वो बाहर जा रहा है, और थोरियम जो है वो देखें वो 234 है। तो ये ऊपर जो लिखा हुआ है number of electrons plus protons, तो जो इसका मास है, या बेसिकली समझ लें कि जो इसका चार्ज है, इसके ऊपर जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं या इसके न्यूक्लियस के अंदर जितने प्रोटॉन्स हैं वो कंजर्व्ड है, वो चेंज नहीं हो सकते। नंबर ऑफ चार्ज जो है वो सेम है, ऑल्दो कि रेडियो एक्टिव डिके हुआ है, यूरेनियम टूटा है, थोरियम बना है और हीलियम बना है, लेकिन दी, अ, जो, अ, चार्ज है, अ, जो नंबर ऑफ चार्ज है, अमाउंट ऑफ चार्ज है, दैट्स द सेम। एक और मैनिफेस्टेशन जो इसकी है वो पेयर एनिहिलेशन में है। आपको पता है कि पार्टिकल और एंटी पार्टिकल आपस में डिस्ट्रॉय करते हैं। इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन जब आपस में करीब आते हैं, कोलिजन करते हैं, तो वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाते हैं। लेकिन चार्ज देखें, लेफ्ट साइड पे कितना चार्ज है इस इक्वेशन में? जीरो। क्यों? कि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है और पॉजिट्रॉन पॉजिटिव है, तो प्लस माइनस एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं, कोई चार्ज नहीं है। राइट साइड पे भी देखें कोई चार्ज नहीं। गामा जो है आपको पता है फोटॉन चार्जलेस पार्टिकल है, उसमें कोई, ये गामा फोटॉन है, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है। मोमेंटरीली कंजर्व करने के लिए, मोमेंटम को कंजर्व करने के लिए दो फोटॉन बनते हैं, लेकिन पेयर एनिहिलेशन में चार्ज कंजर्व है। और आखिरी जो है वो है पेयर प्रोडक्शन में भी यही है। आपको पता है कि एक फोटॉन जो है वो दो पेयर प्रोड्यूस करता है, यानी इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन में डिसइंटीग्रेट होता है। तो लेफ्ट साइड पे भी कोई चार्ज नहीं है और राइट साइड पे भी कोई चार्ज नहीं है। तो टू समराइज, मैं आपको, अ, समरी में ये कहूँगा कि हमारे पास, अ, Coulombs Law वो दो चार्जेस के दरमियान एक क्वांटिटेटिव कैलकुलेशन देता है फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की। बाकायदा फार्मूला है और वैलिडेटेड है, एक्सपेरिमेंटल और एम्पेरिकल है, जो कि चार्जेस के प्रोडक्ट और, अ, स्क्वायर, अ, रेडियस, अ, इनके दरमियान डिस्टेंस जो है उनके स्क्वायर पे डिपेंड करता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। फिर उसके बाद मैंने आपको सुपरपोजिशन प्रिंसिपल और शेल थ्योरी बताई कि किस तरह आप सुपरपोजिशन प्रिंसिपल से मल्टीपल ऑफ फोर्सेस से कैलकुलेशन कर सकते हैं और शेल थ्योरी को इस्तेमाल करके किस तरह इस कैलकुलेशन को सिंपल कर सकते हैं। और फिर मैंने आपको ये बताया कि charge is conserved, charge conserved है, और ये भी बताया कि चार्ज इज क्वांटाइज्ड। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कंसेप्चुअल, आप उनको इस तरीके से एक, अ, उसमें ला सकते हैं कि अभी तक जो हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, चार्जेस है, ये क्या है। एक चार्ज है, दो टाइप्स हैं उसकी, वो एक दूसरे के ऊपर फोर्सेस लगाते हैं, ये इनके दरमियान इंटरेक्शन है और इसी से फिर इंटरेस्टिंग चीज़ें पैदा होती है। लेकिन ये फंडामेंटल और बुनियादी चीज़ें, ठीक। Thank you.